नमस्कार दोस्तों, Story By Rakesh के इस स्पेशल एपिसोड नंबर वन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं जो हर घर का टॉपिक है। चाहे आप एक पिता हो, चाहे आप एक माँ हो, चाहे आप एक बेटे हो, बेटी हो, आप एक बड़े भाई हो, छोटे भाई हो, बड़ी बहन, छोटी बहन, आप दादाजी हो, दादी हो, नाना जी हो, नानी हो, आप कोई भी इंसान हो, आपके घर में छोटे बच्चे तो जरूर होंगे या वो छोटे बच्चे अभी बड़े हो गए होंगे, लेकिन इस फेज से आप जरूर ऑलमोस्ट हर कोई गुजर चुका होगा या अपने फैमिली में देख चुका होगा। आज मैं बात करने वाला हूं स्कूल्स के अंदर जो बच्चों को बड़े-बड़े हैवी बैग्स दिए जाते हैं पढ़ने के लिए। यहां पर मैं डिस्कस करूंगा प्रॉब्लम के बारे में और इसका सॉल्यूशन भी मैं अपने हिसाब से जो मुझे लगता है मैं प्रपोज करने की कोशिश करूंगा। अगर ये वीडियो किसी ऑफिशियल के पास पहुंचता है तो मेरे सॉल्यूशन के ऊपर प्लीज एक बार ध्यान रखिए। हो सकता है मेरा सॉल्यूशन बहुत ही खराब हो, हो सकता है आपको उस सॉल्यूशन में कुछ अच्छी चीज दिख जाए जो इंडियन एजुकेशन सिस्टम में इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम प्रॉब्लम की बात करते हैं। आपने नोटिस किया होगा दोस्तों कि आपके जो बच्चे हैं क्लास थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, ये इनके जो बैग्स होते हैं आप देख सकते हो इस फोटो में इस बच्चे का जो बैग है काफी ज्यादा हैवी है। अगर मैं रूल्स की बात करूं दोस्तों तो दस परसेंट से मैक्सिमम पंद्रह परसेंट बॉडी का वेट हो सकता है एक बैग। मान लेते हैं कि आपके बच्चे का वेट पचास किलो का है, ओके, तो पचास किलो के हिसाब से टेन परसेंट आपका हो जाता है पांच किलो और फिफ्टीन परसेंट हो जाता है आपका साढ़े सात किलो। तो हिसाब से कायदे से अगर पचास किलो का आपका बच्चा है तो साढ़े सात किलो से ज्यादा का आपका वेट नहीं होना चाहिए आपके बच्चे के बैग का। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है दोस्तों कि दस से पंद्रह kilo, I mean twenty to thirty percent, even thirty thirty percent बच्चों के बैग हैवी कर दिए जाते हैं। अब इसमें जिम्मेदार कौन है? क्या स्कूल जिम्मेदार है या गवर्नमेंट जिम्मेदार है जो नियम ऐसे नहीं लाती है कि बच्चों के बैग्स हल्के होने चाहिए? देखिए, education is very very important और ये जरूरी है कि बच्चे हर किताब को ले जाए स्कूल में, लेकिन क्योंकि उनके वेट इतने ज़्यादा हो जाते हैं, नोटबुक है, बुक्स है, डायरी है और तमाम अलग-अलग चीज़ें भी बच्चों को ले जानी पड़ जाती है, लंच है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये जो हैवी हो जाता है बैग, इससे प्रॉब्लम ये होती है कि अभी तो पता नहीं, लेकिन धीरे-धीरे बच्चों के पीठ में सर्वाइकल प्रॉब्लम्स जनरेट होने के चांसेस हैं। आप गूगल करके भी देख सकते हो, ये भी एक प्रॉब्लम कॉमन है जो बच्चों को पीठ में दर्द वर्द वगैरह की प्रॉब्लम्स भी आ जाती है। अब स्कूल्स की भी दोस्तों मैं गलती नहीं कह सकता, क्योंकि स्कूल्स को एजुकेशन प्रोवाइड करना है, एक अच्छा एजुकेशन प्रोवाइड करना है। एक एग्जाम्पल लेता हूं, जो ड्राइंग की जो बुक होती है वो काफ़ी मोटी होती है और काफ़ी बड़ी होती है। अगर आपके बच्चे को एक ड्राइंग का एक पीरियड है तो इतनी मोटी जो बुक है वो आपको बैग में डालना पड़ेगा। इससे होता क्या है कि ओवरऑल वेट काफी ज्यादा बढ़ जाता है बच्चों के बैग्स का। अब ये तो सारी problems थी दोस्तों कि बच्चों के बैग्स के होने से पीठ में दर्द हो सकता है और, और ओवरऑल बच्चों के शरीर में दिक्कतें आ सकती है। तो अब सॉल्यूशन क्या है? देखिए सॉल्यूशंस तो बहुत सारे हैं और सॉल्यूशंस को सोचने के लिए हमारे देश में ऑलरेडी बहुत अच्छे-अच्छे लोग हैं और उन्होंने सॉल्यूशन भी प्रोवाइड किया है। लेकिन मेरे दिमाग में जो सॉल्यूशन है दोस्तों वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए ये एक सिंपल हिंदी की बुक है, मेरे बच्चे की है, और ये आप देखोगे ज़्यादा मोटा बुक नहीं है, ठीक है। ये अगर देखो तो इतना सा मोटा ये एक बुक है, हिंदी की बुक, और ऐसे करीब सात आठ बुक्स होते हैं, कुछ मोटे पतले ऐसे बहुत सारे बुक्स होते हैं जिसके कारण वेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब सॉल्यूशन ये है दोस्तों कि क्योंकि हमारे जो एजुकेशन सिस्टम में नॉर्मली तीन सेमेस्टर्स होते हैं, फर्स्ट टर्मिनल, सेकेंड टर्मिनल और final terminal, term one, term two and final term, right. तो अब हम क्या कर सकते हैं, अगर इस बुक को दोस्तों, राइट, इस बुक को अगर मैं वन थर्ड कन्वर्ट कर दूं, वन थर्ड में, ये देखिए, अगर मैं इसको वन थर्ड में एक कन्वर्ट कर दूं, दूसरे इस बुक को पार्ट में कर दूं सेकेंड, सेकेंड टर्म के लिए, और तीसरा जो है थर्ड टर्म के लिए, मतलब एक ही बुक को तीन अलग-अलग पार्ट्स में हम डिवाइड कर दे। पहला जो बुक होगा वो term वन के लिए, दूसरा जो बुक होगा term टू के लिए, और तीसरा जो होगा term थ्री के लिए। तो इससे क्या होगा कि जब बच्चा फर्स्ट टर्मिनल की एजुकेशन ले रहा होगा तो उसे वो पतली वन थर्ड सीधा वेट कम हो जाएगा दोस्तों। जो फर्स्ट टर्म का आपका जो बुक है बच्चा वही ले जाएगा, इससे thirty percent, right, thirty percent weight कम हो सकता है। तो इसमें ना तो स्कूल को लॉस है, ना तो पेरेंट्स को लॉस है, ना तो बच्चों को लॉस है। थोड़ा ये जरूर हो सकता है कि कॉस्टिंग जो है जो बुक्स की, क्योंकि अब एक बुक बाइंड होती थी, अब उसको तीन अलग-अलग बुक्स में बाइंड करना पड़ेगा एक ही बुक को, तो यहाँ कॉस्टिंग थोड़ी ज़्यादा बढ़ सकती है दोस्तों। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखो बच्चों के लिए काफ़ी कितना अच्छा हो जाएगा, उनके शरीर के लिए कितना अच्छा हो जाएगा। और ये जो प्रॉब्लम है ऑलमोस्ट हर परिवार की प्रॉब्लम है, एंड I think इस कारण से ये सॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो सकता है हमारे बच्चों के शरीर के लिए। तो दोस्तों बस यही था इस वीडियो में, एक बुक को तीन पार्ट्स में डिवाइड करना। नोटबुक जो आपका मोटा है उसको पतले पतले तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो। हर टर्म का एक नोटबुक होगा, हर टर्म का एक अलग बुक होगा। इससे फायदा यही है कि आपका जो वेट है सीधा सीधा वन थर्ड हो सकता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये जो सॉल्यूशन है शायद आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो किसी प्रिंसिपल या किसी ऐसे इंसान तक पहुंच रही है जो मेरी इस बात को अगर उनको सही लगता है और आगे मिनिस्ट्री तक पहुंचा सके, तो प्लीज I would request कि ये वीडियो आप वहां तक जरूर पहुंचाएं, ताकि हमारे देश के जो बच्चे हैं उनके भविष्य के लिए ये अच्छा हो सके और उनकी जो बॉडी है, उनका जो पीठ है उनका जो बैक है उनको बैकबोन की प्रॉब्लम्स नहीं आए। तो चलिए, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलता हूं अगली वीडियो में अगले किसी प्रॉब्लम और सॉल्यूशन के साथ। जय हिंद।